सो मेलो गाईز हम आचुके हैं भी मैक्स के पास और हम यहां से जाएंगे मौर्णिंग वॉक के लिए मैक्स भी मिलके बहुत जादा एक्साइटट था और इतš분 लिए तो इसे बहुत दिनों के पाद मैं मैक्स से मिलने गया था और वो इतना एक्साइडेट था कि पूरा पहुपडा था उपर से आप उसकी पार्किंग सुन सकते हो कि इससे वो बात कर रहा था और फिर हम यहां से प्लेग्राउंड के लिए निकल नहीं वाले थे बस वरीजेर में और फिर हम निकल चुके थे प्लेग्राउंड के लिए मेरे सर के घर से प्लेग्राउंड बस तो मिर्ट की दूरी पे है तो हम मैक्स को फुदा ही छोड के लिए दर के हैं और मैक्स पूरा प्लेग्राउंड जाने के लिए फुली एक्साइटेड था तो हम आ चुकी थे भी प्लेग्राउंड में और मैक्स अब बॉल से कहलने को लिए एक्दम खुद को रोक ही नहीं पा रहा था तो फिर हमने गेम को स्टार्ट करने का सोच रहा है अब बेग्राउंड में आते ही हमारा गेम स्टार्ट हो गया था है तो मैक्स गोभी हम रनिंग करवा रहे हैं बाल के साथ क्रेंख आहिसे पुटबॉल के साथ के लन भूपऊचारओ या बाल के साथ चलिक 갈मी साथ में और भूभ वह और हैना था ज्यादा घुश होता है फूटबॉल के साथ पहींने तुम मैक्स को हाई जंप करवाने का सोच रहे थे, तुमने वो भी करवाया और फिर मेरे दिमाग में एक आइडिया है कि क्यों ना मैक्स का स्लो मो बनाया जाए तुमने वो भी बनाया जो कि आप आगे देखोगी कि अब चुका था तो मैं उसके बगल में जाके बैटके बैस को तो थोड़ा एक ही इसकी साथ प्री मस्ती कर रहा था और फिर हमने आज यहां पर एक नया दोस्त भी बनाया तो मेरे पास कुछ बिस्किट्स में लेकर आया था तो मैने इसको बिस्किट खिलाए और फिर थोड़ा सा प्यार भी किया उसे क्योंकि वो बहुत ही जादा क्यूट लग रहा था और फिर से थोड़ा सा मैक्स को हमने और खेलने दिया और मैक्स भी दीरे दीरे पूरी तरह थक्के बैट चुका था अब इसको भी लग चुका था निया आप घर जाने का टाइम हो चुका है मैक्स रेडी था आप घर जाने के लिए है तो हम भी बस निकल ले ही वाले थे वहां के मैक्स ने पना बॉल लिया और वो खुद से बॉल लेके जाता गर और वीडियो में देख सकते कि कैसे वह हमारे साथ बॉल लेके खुद से घटा रहा है मैक्स ने बॉल को लेके बहुत ही जाता पॉसेशिव है अब चल दिये थे आपको आपसे अपने घार की तरह अगर आपको मारा वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और सेयर करना फिल्कुल ना भूलें मैंक्स मैंक्स